बच्चों, पिछले वीडियो में हमने जाना हमारे समानता के आदर्श के बारे में और हमने ये भी जाना कि क्या होती है अवसर की समानता और कौन-कौन सी असमानताएं हैं जिन्हें हमें स्वीकार करना चाहिए। आज हम जानेंगे समानता के आयामों के बारे में। तो चलिए चलते हैं और जानते हैं समानता के आयाम। सबसे पहले हम अंतर करते हैं प्राकृतिक और सामाजिक असमानताओं में कि आखिर ऐसी कौन सी असमानताएं हैं जो प्राकृतिक हैं और कौन सी असमानताएं हैं जो कि समाज मूलक हैं, अर्थात समाज द्वारा पैदा की हुई हैं। प्राकृतिक असमानताएं वो होती हैं जो कि जन्मगत विशेषताओं और योग्यताओं का परिणाम है। ऐसी असमानताएं जैसे कि कोई व्यक्ति जन्म से ही बहुत अधिक बुद्धिमान होता है, जबकि कोई व्यक्ति जन्म से मंदबुद्धि होता है, कोई व्यक्ति जन्म से बहुत हष्ट-पुष्ट और तंदुरुस्त होता है, कोई व्यक्ति जन्म से विकलांग पैदा होता है, कुपोषित पैदा होता है। तो ऐसी असमानताएं कहलाती हैं जन्मगत असमानताएं और ये होती हैं प्राकृतिक असमानताएं, अर्थात वो असमानताएं जो कि प्रकृति ने ही पैदा की हैं, जो कि प्रकृति द्वारा प्रदत्त हैं, ऐसी असमानताएं प्राकृतिक असमानताएं हैं। सामाजिक असमानताएं वो होती हैं जिन्हें समाज ने पैदा किया है। बहुत सारे ऐसे समाज हैं जो कि मानसिक कार्यों को शारीरिक कार्यों से ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं और उनका ज़्यादा अपन कहें कि मतलब पारिश्रमिक दिया जाता है। तो ऐसी बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं जो कि समाज द्वारा पैदा की गई हैं, समाज द्वारा बहुत सारे भेदभाव पैदा किए गए हैं, बहुत सारे ऐसे रीति रिवाज हैं जो कि किसी एक वर्ग को दमित करते हैं, उत्पीड़ित करते हैं। तो जो भी समाज ने पैदा की हैं असमानताएं वो कहलाती हैं सामाजिक असमानताएं। जैसे कि धर्म के आधार पर भेदभाव, जैसे कि जाति के आधार पर भेदभाव, जैसे कि रंग के आधार पर भेदभाव। तो ये सारी समानताएं जो कि समाज ने पैदा की हैं वो हैं सामाजिक असमानताएं। देखिए, प्राकृतिक और समाजमूलक असमानताओं में फ़र्क करना उपयोगी है। क्यों उपयोगी है? क्योंकि ये माना जाता है कि जो प्राकृतिक असमानताएं हैं, जो प्रकृति ने हमें दी हैं, उन असमानताओं को हमें स्वीकार करना ही होगा, क्योंकि ये प्राकृतिक असमानताएं हैं, इनको कभी भी बदला नहीं जा सकता, इनको कभी भी दूर नहीं किया जा सकता। लेकिन जो असमानताएं समाज ने पैदा की हैं, उन असमानताओं को सामाजिक ढांचे में परिवर्तन करके बदला जा सकता है, दूर किया जा सकता है। इसलिए इन दोनों में अंतर करना बहुत उपयोगी और महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि इससे हमें इस बात का भान हो जाता है कि कौन सी असमानताएं हमें स्वीकार्य हैं और कौन सी असमानताएं हमें अस्वीकार्य हैं। जो असमानताएं प्राकृतिक रूप से हैं, जैसे कि योग्यता की भिन्नता, जैसे कि प्रतिभा की भिन्नता, जैसे कि शारीरिक अपन बोलें कि शक्ति की हष्ट-पुष्टता की असमानता, तो ये समानता प्रकृति द्वारा, असमानता प्रकृति द्वारा प्रदत्त है, तो ये हमें स्वीकार करनी होगी क्योंकि प्राकृतिक असमानताएं हैं वो अपरिवर्तनीय हैं, किंतु सामाजिक असमानताएं हैं, उन सामाजिक असमानताओं को दूर करके समानता की स्थापना की जा सकती है। लेकिन अब एक और तथ्य महत्वपूर्ण है जिस पर हमें ध्यान देना चाहिए। ये बात जो हमेशा से कही जा रही थी कि प्राकृतिक असमानताएं हैं वो अपरिवर्तनीय हैं, इस तथ्य को आज झुटला दिया गया है। जैसे कि कोई व्यक्ति जन्मगत विकलांग है, उसके लिए आज चिकित्सा विज्ञान ने इतने आविष्कार कर लिए हैं, इतनी तकनीकी विकसित कर ली है कि वो विकलांग व्यक्ति कुछ उपकरणों के सहारे अपना कार्य स्वयं कर सकता है। और आज भी बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो कि अंधे होते हुए बहुत अच्छे अच्छे उच्च कार्य कर रहे हैं। कोई व्यक्ति ऐसे हैं जो कि दोनों पाँव हुए बिना भी बहुत अच्छी अच्छी अपन कहें कि कार्य कर रहे हैं। तो बहुत सारे ऐसे उदाहरण आपको मिल जाएँगे कि एक पैर के बिना भी लोगों ने एवरेस्ट फतेह किया है। तो इस तरह की चिकित्सा विज्ञान ने अब इन प्राकृतिक असमानताओं को स्वीकार करने की बात को भी झुटला दिया है। अर्थात प्राकृतिक असमानताओं के बावजूद भी वो व्यक्ति सामाजिक रूप से समानता के स्तर पर एक जीवन जी सकता है। अब अपन देखेंगे समानता के आयाम, समानता के प्रकार। किस प्रकार के सामाजिक अंतर स्वीकार योग्य हैं, इस सवाल पर विचार करने के बाद ये हमें सोचने की आवश्यकता है कि समानता के क्या-क्या आयाम हैं। ये तो हमने जान लिया कि समानता के कौन से जो अंतर हैं वो हमें स्वीकार योग्य हैं। समानता के वो अंतर जो कि प्रकृति ने पैदा किए हैं, जो कि योग्यता में अंतर है, जो कि प्रतिभा में अंतर है, हम स्वीकार कर लेंगे, लेकिन समाज द्वारा पैदा की गई असमानता स्वीकार नहीं हो सकती। तो अब जान लेते हैं हम समानता के आयाम कि कौन-कौन सी समानताएँ हमें स्थापित करनी है और किस प्रकार से उन समानताओं की स्थापना की जा सकती है और कौन सी बातें हैं जो इन समानताओं में बाधक हो सकती हैं और उनका समाधान कैसे निकाला जा सकता है। देखते हैं। चलिए, समाज में व्याप्त अलग-अलग तरह की असमानताओं को पहचानते हुए विचारकों ने समानता के तीन आयाम बताए हैं: राजनीतिक समानता, सामाजिक समानता और आर्थिक समानता। सबसे पहले अपन जानेंगे राजनीतिक समानता के बारे में। ये राजनीतिक समानता क्या होती है? हमारे देश में लोकतांत्रिक शासन प्रणाली है। हम सभी जानते हैं कि हम वोट देते हैं और वोट देने पर हमारे जो उम्मीदवार बहुमत प्राप्त करते हैं वो जीतते हैं और वो जीतने के बाद में सत्ता प्राप्त करते हैं। लेकिन वो कौन से उम्मीदवार जीतते हैं? क्या चुनाव लड़ने वाला कोई विशेष वर्ग है और चुनाव लड़के जीतकर बाद में सत्ता संभालने वाला क्या कोई विशेष वर्ग का अधिकार क्षेत्र है, या फिर देश का कोई भी नागरिक इस सत्ता प्राप्त करने का अधिकारी हो जाता है अगर उसने चुनावों में जीत प्राप्त कर ली है तो?
बिल्कुल ठीक है कि हमारे यहाँ मताधिकार हम सभी भारतीयों को प्राप्त है, उसी तरह हम सभी भारतीय नागरिकों को प्राप्त है चुनाव लड़ने का अधिकार, जीते जाने पर सत्ता प्राप्त करने का अधिकार। तो यही बातें कहलाती हैं राजनीतिक समानता। अर्थात ऐसा कोई विशेष अधिकार प्राप्त वर्ग नहीं है कि वही वोट देगा, ऐसा कोई विशेष वर्ग नहीं है कि चुनाव केवल वही लोग लड़ सकते हैं, ऐसी कोई भी परिभाषा हमारा भारतीय संविधान स्वीकार नहीं करता है। प्रत्येक भारतीय नागरिक जो कि चुनाव लड़ने के लिए निश्चित योग्यताएं हैं उनको प्राप्त कर लेता है तो वो चुनाव भी लड़ सकता है, वो जीत भी सकता है और इस राष्ट्र के बड़े से बड़े पद पर आसीन हो सकता है। तो राजनीति के अंदर भाग लेना, राजनीति के कार्यकलापों में सम्मिलित होना, इन सब में समान होना, इन सब में समानता होना राजनीतिक समानता कहलाता है। बिना किसी भेदभाव के सार्वभौमिक मताधिकार, राजनीति में भाग लेने, चुनाव लड़ने आदि के समान अवसर, सभी को समान नागरिकता, सभी नागरिकों को समान अधिकार जो नागरिकों को अपना विकास करने और राज्य के कामकाज में हिस्सा लेने में सक्षम बनाते हैं। अर्थात हमारे राष्ट्र द्वारा दिए गए अधिकार, क्या हमारे राष्ट्र ने जो मूल अधिकार हमें दिए हैं, हमारे संविधान ने जो मूल अधिकार हमें दिए हैं, क्या वो किसी विशेष वर्ग के लिए हैं? क्या उसमें कोई ऐसा उपबंध है जो कि कुछ वर्गों को उन मूल अधिकारों का उपयोग करने से रोकता है? ऐसा कोई उपबंध नहीं है। अर्थात हम राजनीतिक समानता की स्थापना कर रहे हैं। अगर कोई ऐसा उपबंध हो जो कि किसी वर्ग विशेष के लिए ही ऐसे अधिकार दे तो उसे हम राजनीतिक रूप से समानता नहीं कहेंगे। तो क्या हुआ राजनीतिक समानता कि राष्ट्र के सभी नागरिकों को सार्वभौमिक मताधिकार हो, उनको चुनाव लड़ने का अधिकार हो, सत्ता प्राप्त करने का अधिकार हो, राजनीतिक कार्यकलापों में भाग लेने का अधिकार हो, सबको समान अधिकार हमें प्राप्त हो, तो वो कहलाती है राजनीतिक समानता। लेकिन इसका दूसरा पहलू है कि समान अधिकार देने पर भी असमानता बरकरार है, नागरिकों को उपलब्ध संसाधनों और अवसरों की भिन्नता का परिणाम है। ये भी एक नकारात्मक पहलू है जिससे हमें गुजरना पड़ता है कि हमारे संविधान द्वारा बेशक राजनीतिक समानता की स्थापना की गई है, लेकिन इसके बावजूद भी व्यवहार में बहुत सारी असमानताएं व्याप्त हैं। और उसका कारण क्या है? उसका कारण ये है कि लोगों के पास संसाधन नहीं है, जागरूकता नहीं है, शिक्षा की व्यवस्था नहीं है, शिक्षा तक उनकी पहुंच नहीं है। कल्पना कीजिए किसी ऐसे व्यक्ति की जो कि बहुत ही पिछड़े हुए इलाके में रहता है, जहां उसके पास ना अखबार पहुंचता है, ना उसके पास कोई इंटरनेट है, ना उसके पास कोई बिजली की सुविधा है। वो सुबह से शाम तक या तो जंगल में लकड़ियां काटते हैं या फिर बीड़ी जैसा बनाने जैसा कोई काम करते हैं, चूड़ियाँ बनाने जैसे कोई काम करते हैं किसी अंधेरी कोठरी में, और इसी तरह अपना जीवन यापन कर रहे हैं। क्या उनके लिए महत्व है इस तरह के अधिकारों का? क्या उनको पता है कि वोट देना और फिर जीतना और फिर सत्ता प्राप्त करना, ये सब क्या चीज़ें होती हैं?
वो अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज पाता है क्योंकि उनके आसपास कोई स्कूल नहीं है, और अगर कोई स्कूल है भी तो वो केवल ऐसे नाम मात्र के हैं कि वो बच्चों की शिक्षा की और अपन कहें कि उम्मीदों को, अपेक्षाओं को, ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पाते हैं। और स्कूल है भी तो उसके पास ऐसे संसाधन नहीं है, ना कॉपियाँ हैं, ना किताबें हैं, ना बिजली की व्यवस्था है, और क्योंकि पेट भरने के लिए कमाना है तो साथ में बच्चों को उसको मजदूरी भी करवानी है। तो क्या ऐसे व्यक्ति के लिए हमारे संविधान में दिए गए ये राजनीतिक अधिकार, ये राजनीतिक समानता कोई महत्ता रखती है? क्या हम इसे समानता की स्थापना मान लें? नहीं मान सकते। तो फिर क्या करना होगा? तो फिर ऐसा कौन सा पहलू है जिस पर अपन विचार करें और उन व्यक्तियों को भी राजनीतिक समानता से, राजनीतिक अधिकारों से रूबरू करवा पाएं? तो इसके लिए हमें लानी होंगी आर्थिक समानता और सामाजिक समानता। तो चलिए जानते हैं सामाजिक समानता के बारे में। सामाजिक समानता जैसे कि स्पष्ट है, समाज से जुड़ी हुई है। समाज में धर्म, वंश, लिंग, जाति आदि किसी के भी आधार पर किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव ना हो तो वो समानता सामाजिक समानता कहलाती है। अर्थात समाज में सभी वर्गों के साथ समान व्यवहार, सभी जातियों के साथ समान व्यवहार, सभी को जीने के, रहने के आराम से आ, समान अवसर, सभी की प्रतिष्ठा का सम्मान, सभी की गरिमा का सम्मान, तो वो कहलाता है सामाजिक समानता। तो क्या किया जाए उस वर्ग के लिए सामाजिक समानता की स्थापना के लिए, जिसका कि अभी-अभी मैंने उदाहरण दिया था कि वो पूरा परिवार बीड़ी बनाने के उद्योग में जुटा हुआ है, उनके लिए शिक्षा का कोई महत्व नहीं है, उनके लिए बाकी कोई मतदान का, कोई राजनीति का कोई महत्व नहीं है। उनके आगे पीछे ऊपर नीचे एक ही लक्ष्य है कि पेट भरने लायक मजदूरी वो कमा पाएं। इसके लिए हमारे समाज में सामाजिक स्थापना की कैसे स्थापना की जाएगी, इसके लिए सरकार द्वारा प्रयास किए जाएंगे। उनको समानता के स्तर पर लाने के लिए उनके लिए कुछ विशेष वर्ताव के अधिकार दिए जाएंगे। इसके बारे में विस्तार से आगे हम अध्ययन करेंगे। अभी देखते हैं समाज में सभी सदस्यों के जीवन यापन के लिए अवसर, उचित पोषक आहार और न्यूनतम वेतन जैसी सुविधाओं का होना। समाज में उन सदस्यों के लिए हमें व्यवस्था करनी होगी अवसरों की, उनके लिए उचित पोषक आहारों की, उनके लिए न्यूनतम वेतन की, न्यूनतम पारिश्रमिक की। राजनीतिक समानता के तहत प्रदान की गई अवसरों की समानता सभी को प्राप्त हो सके, इसके लिए राज्य को प्रयास करने होंगे। उस परिवार के लिए राज्य को प्रयास करने होंगे कि उसके बच्चे शिक्षा प्राप्त कर सकें, वो भी अपने जीवन को एक आदर्श आयामों के अंतर्गत या फिर एक मतलब कहें कि ठीक ठाक से जीवन स्तर के साथ जी सकें। तो उसके लिए राज्य को प्रयास करने पड़ेंगे।
अब बात करते हैं आर्थिक समानता की। आर्थिक समानता क्या होती है? आर्थिक समानता का तात्पर्य ये बिल्कुल नहीं है कि सबका वेतन एक जैसा हो या सबकी आर्थिक स्थिति एक जैसी हो या फिर सबके पास बस समान मात्रा में पैसा होना चाहिए। इसका तात्पर्य ये है कि अर्थ के आधार पर अमीर गरीब के बीच की खाई इतनी ज़्यादा गहरी ना हो कि एक वर्ग है वो शोषक वर्ग बन जाए, अर्थात वो अपने अर्थ के बदले, अर्थात वो अपने धन की, पैसे के ताकत के बदले किसी दूसरे वर्ग का जो कि कमज़ोर है, जो कि गरीब है, उसका शोषण ना कर सके। तो आर्थिक समानता पूर्ण रूप से संभव नहीं है, लेकिन आर्थिक समानता का तात्पर्य है ये गरीब और अमीर के बीच की इस खाई को जितना हो सके कम करना, इस खाई को पाटने का प्रयास करना। देखते हैं समाज में व्यक्तियों और वर्गों के बीच धन, दौलत और आमदनी में बहुत अंतर नहीं होना चाहिए। यदि किसी समाज में लोगों के कुछ खास वर्ग के पास पीढ़ियों से बेशुमार धन दौलत है और दूसरा वर्ग पीढ़ियों से गरीब है, तो उस समाज में आक्रोश और हिंसा संभावित है। अर्थात हम देखते हैं कि पीढ़ियों से अगर किसी वर्ग के पास धन दौलत है, पीढ़ियों से मान लीजिए कि वो लोग एक बहुत अमीर वर्ग से आते हैं और एक वर्ग है जो कि बेहद गरीब है, पीढ़ियों से ही बेहद गरीब है, अगर उस वर्ग के आर्थिक स्थिति के सुधार के लिए कोई प्रयास ना किए गए और जो पीढ़ियों से इतना अमीर वर्ग है जिसने कि अपने ताकत के बलबूते फिर ये अपनी, अपन कहें कि राजनीतिक क्रियाओं पर भी अपना नियंत्रण करने लग जाते हैं, तो समाज में अगर ऐसी स्थिति है तो निश्चित ही एक संघर्ष की संभावना यहाँ पर बनती है और इसमें कोई मतलब कि अतिशयोक्ति नहीं होगी कि ये संघर्ष बाद में हिंसक संघर्ष भी बन सकते हैं। अब देखते हैं अपन आर्थिक समानता के बारे में दो जो विचारधाराएं हैं उनके विचार। पहली विचारधारा है मार्क्सवाद, जो कि कार्ल मार्क्स द्वारा दी गई थी और कार्ल मार्क्स ने ये आर्थिक आधार पर समानता का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपन कहें कि विचार रखा। उन्होंने ये कहा कि समाज में जितनी भी असमानताएं हैं, जितने भी भेदभाव हैं, जितने भी शोषण हैं, वो केवल अर्थ के कारण है, आर्थिक संसाधनों पर आधिपत्य के कारण है। कि एक वर्ग ऐसा है जो कि आर्थिक संसाधनों पर आधिपत्य स्थापित कर लेता है और फिर वो निरंतर दूसरे वर्ग का शोषण करता है। तो क्या हो सकता है इसका उपाय? तो मार्क्स ने इसका उपाय समाधान किया है, सुझाया है इसका उपाय, और वो ये है कि आर्थिक संसाधनों पर निजी स्वामित्व को समाप्त कर देना चाहिए। अर्थात किसी के पास भी किसी प्रकार की कोई निजी संपत्ति नहीं होनी चाहिए, ये सारी की सारी संपत्ति राज्य की होगी और राज्य है वो नागरिकों के कल्याण के लिए इस संपत्ति का उपयोग करेगा।
जानते हैं अपन, मार्क्स के अनुसार आर्थिक असमानताओं का कारण आर्थिक संसाधनों पर निजी स्वामित्व है। निजी स्वामित्व मालिकों के वर्ग को सिर्फ अमीर ही नहीं बनाता बल्कि उन्हें राजनीतिक ताकत भी देता है। मार्क्स ये कहता है कि सबसे बड़ा कारण, चाहे वो राजनीतिक असमानता हो चाहे वो सामाजिक असमानता हो, इन सब असमानताओं का कारण है ना वो आर्थिक असमानता है। आर्थिक असमानता के कारण ये पूरा समाज दो वर्गों में बंट जाता है, एक अमीर वर्ग और एक गरीब वर्ग। अमीर वर्ग को उसने बुजुर्गा वर्ग कहा था, गरीब वर्ग को उसने सर्वहारा वर्ग कहा था। और वो कहता है कि इसमें जो एक वर्ग है, अमीर वर्ग है, वो निरंतर अपने पैसे के कारण आने वाले समय में और ज़्यादा मजबूत होता जाता है और ज़्यादा धन के बलबूते मजबूत होकर राजनीतिक जो सारी की सारी व्यवस्थाएं हैं, राज्य की जो व्यवस्थाएं हैं, उन पर भी नियंत्रण स्थापित कर लेता है। और इस राज्य नामक संस्था को भी इस तरह से तैयार करता है कि ये संस्था भी इनके शोषण करने में इनका सहयोग करती है और ये निरंतर शोषण करता है एक दूसरे वर्ग का, गरीब वर्ग का, श्रमिक वर्ग का। और जो श्रमिक वर्ग है, क्योंकि उसके पास कोई संसाधन नहीं है, आय के संसाधनों पर उसका कोई स्वामित्व नहीं है, इसलिए वो हमेशा शोषित होता रहता है। तो ये कहते हैं कि समाज इस प्रकार का बनना चाहिए, राष्ट्र इस प्रकार का बनना चाहिए कि उसमें निजी संपत्ति का पूर्णतः समाप्ति कर देनी चाहिए और समाज के, राष्ट्र के सभी संसाधनों पर राज्य का अधिकार होना चाहिए। आर्थिक असमानताएं अन्य तरह की सामाजिक असमानताओं को बढ़ावा देती हैं। समाधान क्या है? आवश्यक संसाधनों और अन्य तरह की संपत्ति पर जनता का नियंत्रण होना चाहिए, राष्ट्र का नियंत्रण होना चाहिए। अब दूसरी विचारधारा जो कि आर्थिक समानता के बारे में कहती है वो है उदारवाद। उदारवाद के बारे में थोड़ी सी चर्चा अपन ने करी थी पिछले कुछ वीडियोज में। उदारवाद है वो व्यक्ति की स्वतंत्रता को बहुत अधिक महत्व देती है। तो उदारवाद ये कहता है कि आर्थिक समानता की स्थापना का तात्पर्य ये है कि समाज में मुक्त प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए, अर्थात व्यक्ति है वो अपनी योग्यता से, अपनी प्रतिभा से जितना अधिक धन अर्जन कर सकें, धन कमा सकें, ये उनको अपना अधिकार मिलना चाहिए, ये उनको स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। अर्थात ये निजी स्वामित्व के पक्ष पोषण करते हैं। ये कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति अपनी प्रतिभा के बलबूते अगर धन कमाता है तो उसे कमाना चाहिए, यही आर्थिक समानता है। अर्थात सभी को एक मुक्त प्रतिस्पर्धा और प्रतिद्वंदिता होनी चाहिए, समान प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए, तो ये व्यक्ति की स्वतंत्रता है। जानते हैं चलिए, उदारवाद समाज में संसाधनों और लाभांश के वितरण के सर्वाधिक सर्वाधिक कारगर तरीके के तौर में प्रतिद्वंदिता के सिद्धांत का समर्थन करता है। अर्थात जो संसाधनों का वितरण है ना, वो प्रतिद्वंदिता के द्वारा होना चाहिए। जो व्यक्ति अधिक योग्य होगा उसको अधिक संसाधन प्राप्त हो जाएंगे, अपने आप वो प्राप्त कर लेगा अपनी प्रतिभा के बलबूते।
स्वतंत्र और निष्पक्ष परिस्थितियों में लोग प्रतिस्पर्धा करेंगे तो असमानता की खाइयाँ अपने आप कम होंगी। उदारवाद का ये मानना है कि अगर परिस्थितियाँ स्वतंत्र हैं, अगर परिस्थितियाँ निष्पक्ष हैं, अगर नियम कानून निष्पक्ष हैं और अपन कहें कि जो आर्थिक प्रतिस्पर्धा है तो लोग हैं वो अपने आप इस प्रतिस्पर्धा में अपने लिए संसाधनों का अर्जन कर लेंगे और असमानता की खाई हैं वो कम होंगी। उदारवाद के अनुसार राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक असमानताएँ एक दूसरे से जुड़ी हुई नहीं है। मार्क्सवाद तो ये कह रहा था कि आर्थिक असमानता ही कारण है राजनीतिक और सामाजिक असमानता का। उदारवाद जस्ट इसके विपरीत कह रहा है कि आर्थिक समानता अलग बात है, सामाजिक समानता अलग बात है और राजनीतिक समानता अलग बात है। असमानता समस्या नहीं है, केवल ऐसी अन्यायी और गहरी असमानता ही समस्या है जो लोगों को उनकी व्यक्तिगत क्षमताओं को विकसित करने का अवसर नहीं देती। जहां मार्क्सवाद हर प्रकार की समाप, समा, असमानता की समाप्ति की बात करता है, वहां उदारवाद है वो स्वतंत्रता को महत्वपूर्ण मानता है। इसलिए उदारवाद कहता है कि जितनी भी समानताएं हैं उनमें से बहुत सारी की सारी असमानताएं, समाज में जितनी भी असमानताएं हैं उनमें से बहुत सारी असमानताएं हैं वो कि कहें कि अपन बेकार नहीं है, खराब नहीं है या फिर <clears throat> ऐसा वो समस्या नहीं है। तो फिर समस्या कौन सी असमानताएं हैं? समस्या वो असमानताएं हैं जो कि व्यक्ति को उसकी व्यक्तिगत क्षमता का प्रदर्शन करने के लिए रोकती हैं, अर्थात उन असमानताओं को समाप्त किया जाना चाहिए जो कि व्यक्ति की क्षमताओं को, उसकी प्रतिभाओं को संकुचित कर रही हैं। तो जाने अपन ने समानता के तीन आयाम कौन-कौन से? राजनीतिक समानता, सामाजिक समानता और आर्थिक समानता। आर्थिक समानता के बारे में हमने विचार जाने मार्क्सवादी विचारधारा के और उदारवादी विचारधारा के, और दोनों ही विपरीत विचारधाराएं हैं, लेकिन दोनों ही आर्थिक आधार पर असमानता की समाप्ति चाहती हैं और ऐसी परिस्थितियों का निर्माण चाहती हैं जहां व्यक्ति अपनी प्रतिभा के अवसर प्राप्त कर सके, प्रति अपनी योग्यता को और ज़्यादा बढ़ाने की, अपनी योग्यता के बलबूते अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के अवसर प्राप्त कर सके। लेते हैं question answer. Question number one, प्राकृतिक और सामाजिक असमानताएं क्या हैं? वीडियो के शुरू में हमने जाना था क्या है प्राकृतिक और सामाजिक असमानताएं, इसके बारे में आपको लिखना है। आर्थिक असमानता की समाप्ति हेतु मार्क्सवाद ने क्या उपाय सुझाए हैं? मार्क्सवाद ने निजी संपत्ति की समाप्ति के उपाय सुझाए हैं, तो इसके बारे में भी आपको लिखना है। धन्यवाद।